Hello bakers, welcome back to my channel. आज मैं एक बर्थडे के लिए टू टायर केक बना रही हूँ। ये केक गर्ल की बर्थडे का है और देखिए मैंने दोनों केक को अच्छे से क्रम कोट करके थोड़े टाइम के लिए फ्रिज में रख दिया था और इसको मैं अभी कलर करूँगी। और यहाँ पर मैं ग्रे वायलेट कलर और ये पेफिलन का पिंक कलर है, इसी का यूज़ करके मैं केक को डेकोरेट करूँगी। अभी मैं कुछ ड्रॉप ये वायलेट कलर का मिक्स करूँगी क्रीम में और कुछ ड्रॉप पिंक कलर मिक्स करूँगी। तो दोनों कलर मिक्स करेंगे तो एक अलग सा शेड निकल आएगा, उसी शेड का मैं ये केक बनाऊँगी। और ये केक बहुत ही designercake है, आजकल बहुत ट्रेंड्स में है। आप भी देखिए और सीखिए और बनाइए, कैसा लगेगा कमेंट कीजिए। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा। अगर आपको कोई सवाल पूछना है मुझसे, कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिए, मैं आपका हर सवालों का जवाब दूंगी। और यहाँ पर मैंने केक को अच्छे से कवर कर लिया है सेम कलर से। और ये देखिए, ये एक पर्पल भी नहीं, अलग सा शेड निकल कर आता है दोनों कलर को मिक्स करने से। देखिए कितना प्यारा शेड निकल के आया था। और कस्टमर का डिमांड था मुझे इसी कलर का केक बनाने को, और मैंने सेम कलर का केक बनाया है। और देखिए अभी मैं इसे अच्छे से स्मूथ करूँगी। मैं हमेशा ही कलर को मिक्स एंड मैच करके एक अलग सा शेड निकालने की कोशिश करती हूँ। अगर आप ट्राई नहीं करते हैं तो ट्राई ज़रूर कीजिए। अगर आपके पास एक दो कलर है और उसे मिक्स करेंगे तो कुछ अलग सा ही शेड निकल कर आएगा, तो दिखने में बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैं ये केक को अच्छे से स्मूथ कर लिया है और इसके बाद मैं दूसरे केक को भी स्मूथ करूँगी सेम तरीके से। ये केक मैं टोटल डेढ़ किलो का बना रही हूँ, तो इसीलिए मैंने नीचे का बेस एक किलो से थोड़ा सा ज़्यादा बनाया है और ऊपर का बेस मैं हाफ़ के जी से थोड़ा सा कम बनाई हूँ, तो बैलेंस हो जाएगा डेढ़ किलो बनाने में। अगर ऊपर का बेस भी मैं हाफ़ किलो का बनाती तो देखने में इतना अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए मैंने ऊपर का थोड़ा छोटा ही बनाती हूँ हमेशा। और देखिए मैं दोनों नाइफ से आराम से इस केक को उठाकर इसमें प्लेस करूँगी। ऊपर का बेस जितना छोटा लगेगा उतना दिखने में सुंदर लगता है केक। और अगर आपका केक थोड़ा दूर भेजना है तो नीचे की बेस पर भी आप कुछ टूथपिक या ऐसे कुछ लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर प्लास्टिक का स्ट्रॉ लिया है और मैं एक ही स्ट्रॉ इंसर्ट करूँगी दोनों केक के बीच में। मैं साइड पर कोई स्ट्रॉ नहीं लगा रही हूँ क्योंकि मेरा केक पास में ही जाना है तो प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका केक थोड़ा दूर जाना है तो लगाइए नीचे के साइड पर भी। और यहाँ पर मैंने एक ओपन स्टार टिप नोजल और एक लीफ नोजल लिया है। दोनों केक से ही मैं इस केक के कंप्लीट डेकोरेट करूँगी आज। और लीफ नोजल की हेल्प से मैंने यहाँ पर कुछ रिबन जैसा बनाया है, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। थोड़ा हाथ को सेक करते जाइए तो ये design बन जाएगा। सेम तरीके से मैं ऊपर के बेस पर और नीचे की बेस पर भी यही design बनाऊंगी। देखिए कितना सुंदर लग रहा है।
ऊपर की साइड पर कंप्लीट करने के बाद नीचे की साइड पर भी मैं सेम design बना रही हूँ। हाथ को थोड़ा सा सेक करते जाइए तो ये फ्रिल जैसा design बन जाएगा। और दोनों design को कंप्लीट करने के बाद मैं बॉर्डर बना रही हूँ ओपन स्टार टिप नोजल से। और दोनों बेस पर मैं सेम तरीके का बॉर्डर बनाऊँगी। दो design को कंप्लीट करने के बाद ये फ्रिल के बीच में कुछ खाली लग रहा है तो मैं सेम स्टार टिप नोजल से ही मैं ऊपर के साइड पर एक फ्लावर बनाऊँगी। ये हाफ फ्लावर जैसा लगेगा, दिखने में सुंदर लगता है और कंप्लीट भी लग रहा है अभी। सेम तरीके से मैं ऊपर की बेस पर और नीचे भी सेम design ही बनाऊँगी। तो अभी थोड़ा केक कंप्लीट लग रहा है दिखने में और ऊपर भी मैं बॉर्डर बनाऊँगी सेम नोजल से। और यहाँ पर कुछ खाली लग रहा है तो मैं ये बड़ा साइज़ का स्प्रिंकल लगा रही हूँ एक एक हाथों से उठाकर ही, क्योंकि ये एक ही बोतल में आता है, सेवन साइज़ के होते हैं शायद। तो आपका हर तरीके की केक में ये यूज हो जाता है, गोल्डन में और वाइट में आता है शायद। मैंने लिया है ये, गोल्डन भी है मेरे पास एक और यहाँ पर वाइट जा रहा था तो मैंने वाइट का यूज़ किया है। और ये देखिए मेरा केक का फाइनल लुक बहुत ही सुंदर लग रहा है केक। और यहाँ पर मैंने दो तीन ऐसे मेरे पास हैप्पी बर्थडे का टैग है तो मैं try कर रही थी कौन सा ज़्यादा सुंदर लग रहा है, तो मैंने इस हैप्पी बर्थडे को लिया है। और ऊपर की बेस पर भी मैं सेम स्प्रिंकल स्प्रेड करूँगी और नाम भी लिखूँगी। और ये देखिए मेरा केक का फाइनल लुक। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you, bye bye.